जब हम जरूरत से ज्यादा अच्छे बनते हैं ना दोस्तों, तो हमें ही दुख होता है। तो थोड़ा सा चालाक बनिए, थोड़ा सा स्मार्ट बनिए। दुनिया तो ऐसी ही है, उनको आपके दुख से ना कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसीलिए हमेशा खुश रहिए और थोड़े से अपने इमोशंस को ना कंट्रोल करना सीखिए। hi everyone, मैं लकी लवी मॉम आपका welcome करती हूँ आपके ही चैनल में। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब कुशल मंगल होंगे और हमेशा खुशी रहेगा। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों थोड़ा सा ना चालाक बनने की हमको जरूरत है, थोड़ा सा दुनियादारी हम सीखने की जरूरत है कि कुछ लोग को बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता किसी के दुख से, किसी के सुख से, और कुछ लोग जो बहुत सीधे साधे होते हैं, सच्चे होते हैं, उनको सबसे फर्क पड़ता है। वो किसी को जानबूझ के बिल्कुल भी उदास नहीं देख सकते हैं। तो जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम थोड़े से ना होशियार हो जाएं, थोड़ी सी दुनियादारी सीख लें और जरूरत से ज्यादा अच्छा ना बने। जहाँ पे अच्छा होने की जरूरत है वहां पे अच्छा रहें, और जहां पे लगता है कि नहीं यहाँ पे हमको दिमाग लगाने की जरूरत है, दिमाग चलाने की जरूरत है, तो वहां पे दिमाग भी लगाइए बिना किसी को हानि पहुंचाए। अगर हम नहीं लगाएंगे ना तो सामने वाला आपका यूज कर लेगा। इसीलिए कोई हमारा यूज ना करे, थोड़ा सा चालाक बनिए, थोड़ा सा होशियार बनिए। तो दोस्तों ये थोड़ी सी बातें हैं जो कि हमें थोड़ा सा और एक्टिव बनाती हैं, थोड़ी सी हमें स्मार्ट बनाती हैं। और हाँ दोस्तों, ना कहना सीखिए। हमारी थोड़ी, हमारी थोड़ी नहीं बहुत बुरी आदत है कि हम ना अच्छे बनने के चक्कर में ना ना नहीं बोलते हैं किसी को। किसी को कुछ भी चाहिए, हाँ जी ले जाओ। किसी की हेल्प करनी है, हाँ जी मैं करती हूँ, ये ले आना, हाँ जी मैं लाती हूँ। क्योंकि हमें ना अंदर रह, ये रहता है कि अगर हम ना कर देंगे ना तो ये बुरा मान जाएगा, इसको हर्ट हो जाएगा, फिर ये मुझसे बात नहीं करेगा, पता नहीं क्या सोचेगा कि इसने ना कर दी मेरे काम के लिए। से एक ना करके आप बहुत सारी चीजों से बच सकते हैं। अगर आपका दिल गवाही नहीं देता, अगर आपकी माइंड में टेंशन है कि नहीं अगर इसको मैं काम कर दूंगा या इसका ये सब मतलब हेल्प कर दूंगा या जो कुछ भी है बाद में आपको बुराई मिलनी है, तो उससे अच्छा है कि स्टार्टिंग में आप ना बोल दीजिए। एक ना आपको सौ दुखों से बचाएगी। मैंने बहुत ज्यादा ये एक्सपीरियंस किया है ना कि जिनका हम काम कर देते हैं उसके बाद भी हमको बुराई मिलती है, तो उसके, उससे पहले ही अच्छा है कि जब आपको पता है सामने वाले का बिहेव, सामने वाले का नेचर आपको अच्छी खासा पता है कि ये मेरे को बाद में ऐसे ही बातें बोलेगा, ऐसा ही मुझे सुनने को मिलेगा, तो स्टार्टिंग में ही ना बोल दीजिए। और क्या, सिंपल। भाई वो यही तो बोलेगा ना कि भाई देखो उसने मेरे काम के लिए मना कर दिया या उसने मेरी हेल्प नहीं की, बस इतना ही तो बोलेगा ना, और तो कुछ नहीं बोलेगा। लेकिन अगर आप उसका वो काम करते हैं तो उसमें सौ कमी निकालना और दस लोगों से बोलना, उससे आप बच जाएंगे। तो कभी-कभी ना कहना ना बहुत फायदे का सौदा होता है। हम ये नहीं बोल रहे हैं कि हमेशा ही ना बोलिए, लेकिन कुछ चीजें ऐसी आती हैं जिंदगी में, कुछ चीजें ऐसी हो जाती है जिंदगी में, कुछ काम ऐसे आते हैं, कुछ व्यक्ति हमें ऐसे मिल जाते हैं कि जहां पर हमको ना बोलना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। ना बोल के हम बहुत सारी चीजों से बच जाते हैं दोस्तों।
ये अच्छे इंसानों की पहचान होती है कि वो ना नहीं बोल पाते, उनको बस ये रहता है कि सामने वाला क्या सोचेगा, वो दुखी तो नहीं हो जाएगा, पता नहीं मेरे बारे में कैसी सोच उसकी बन बन जाएगी। तो ये ना, ये हमारी अच्छाई है कि हम सोच रहे हैं, सामने वाले को कोई फर्क नहीं पड़ रहा। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि आपके मुंह पर पता नहीं आपके बारे में क्या-क्या बोल जाते हैं और उनको ये भी रियलाइज नहीं होता कि वो आपका दिल दुखा रहे हैं, आपको इंसल्ट कर रहे हैं। उनको फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि वो उसी तरीके की भाई उनको लैंग्वेज समझ में आती है, ना वाली, हाजिर जवाब वाली, उल्टे जवाब उनको चाहिए, वो ऐसी तरीके की लैंग्वेज पसंद करते हैं। थोड़ा सा ना हमको स्मार्ट बनने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और दोस्तों अपने ना इमोशंस पे कंट्रोल करने की हमको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपने ना कहना सीख लिया, आप थोड़े से होशियार हो गए, थोड़े चालाक हो गए, अब ना अपने इमोशंस पे भी कंट्रोल कीजिए। हर किसी के सामने अपनी चीज़ों को बयान ना कीजिए। अगर आप हैप्पी हैं नॉर्मल रहो, दुखी हैं नॉर्मल रहो। जो भी आपकी टेंशन है ना, घर की बाहर की जो भी प्रॉब्लम है, उसको आप ही सॉल्व करोगे, कोई आपका बाहर वाला सॉल्व नहीं करेगा। शेयर उनके साथ कीजिए जो आपको समझते हैं, जो आपके प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और ये आपको पता है कि मैं कहाँ पे शेयर करूंगा या करूंगी तो मेरी प्रॉब्लम सॉल्व होगी और कहाँ नहीं करूंगी तो मेरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं। आपको पता है दोस्तों कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना, लेकिन क्या होता है ना कि हम अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और कुछ ऐसी बातें बोल जाते हैं और कुछ ऐसी एक्टिविटी कर जाते हैं जो कि हमको ना बाद में बहुत पछताना पड़ता है। या तो हम बहुत खुशी होके कर देते हैं वो एक्टिविटी, या हम बहुत दुख होके कर, दुखी होके कर देते हैं, है ना। ये ना, ये इंसान का नेचर है, ये बिहेव है कि जब वो बहुत खुश होता है ना तो उसकी बुद्धि काम नहीं करती, वो सभी से बहुत अच्छे से सब कुछ बोल देगा, जो नहीं बोलने वाली बात है वो भी बोल देगा। और जो मतलब दुखी होता है ना तो सभी के सामने कि जहां पर आपकी फीलिंग की कद्र नहीं है, जो लोग आपको समझते नहीं हैं, जो लोग आपको, जिनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके दिल पे क्या बीत रही है, आपकी लाइफ में क्या हो रहा है, उनके सामने आप बोल देते हो। आप मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा, क्या ऐसा होता है? होता है दोस्तों, मैं बता रही हूँ ना, ऐसा होता है। जब हमारे इमोशंस उफान मारते हैं ना तो हमारी बुद्धि काम करना बंद कर देती है, हम ना अजीब से हो जाते हैं, हमें ऐसा लगता है कि बस हमारी बात को कोई सुन ले, हमारी बात को कोई समझ ले और हमें ना बस थोड़ा सा मतलब सहारा मिल जाए। लेकिन कभी-कभी किसी का कंधा ना थोड़ी देर के लिए अगर हमको मिलता है ना तो एक बहुत बड़ा एहसान हो जाता है। एक, एक ये बात कह लीजिए कि हमारे मुंह पे तमाचा हो जाता है फ्यूचर के लिए। फिर वो अगर आपका मित्र नहीं है, हम ये नहीं बोल रहे हैं कि भाई अच्छे मित्र भी होते हैं, अच्छे दोस्त भी होते हैं, बहुत अच्छे लोग होते हैं, लेकिन कुछ लोग, ये कुछ लोगों के लिए हम बोल रहे हैं ना कि बाद में फिर वो आपका मजाक बनाने से भी पीछे नहीं हटते हैं। उनका तो समझ में ही नहीं आता है कि दिल में क्या है, दिमाग में क्या है। ऐसे व्यक्तियों को ना मैं तो आज तक नहीं समझ पाई हूँ कि आखिर वो चाहते क्या हैं। क्या हम उनकी हमेशा बड़ाई करते रहें, क्या हम उन्हीं के गुणों का गुणगान करते रहें, जबकि उनके अंदर ऐसी चीजें नहीं हैं।
ऐसी तो बिल्कुल भी नहीं है कि हम हमेशा उनका एग्जाम्पल दें या हम उनकी तारीफें करें या फिर हम जो वो कर रहे हैं अपनी लाइफ में उनको हम फॉलो करें, बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन कभी ना कभी ना हमको ऐसा लगता है कि हमें करनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि हम किसी को दुखी नहीं देखना चाहते, हम किसी को हर्ट नहीं करना चाहते। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमको दुनियादारी तो सीखनी पड़ेगी ना दोस्तों, ना तो कहना पड़ेगा ना कभी ना कभी, क्योंकि जो सच है वो सच्ची है। कहीं ऐसा ना हो कि हम केवल दूसरों को दुख ना हो इस चीज के लिए हम किसी की ज्यादा तारीफ कर दें या जो कहने वाली बात नहीं है वो भी हम कह दें, समझ रहे हैं ना। तो इसीलिए कभी-कभी ना कुछ लाइनें बोल देना ठीक रहता है निगेटिव सामने वाले के लिए, क्योंकि आपको पता है कि सामने वाला ऐसा है, उसको उसका दर्पण दिखाना जरूरी है कि भाई तुम ऐसे ही हो, जो तुम दिखा रहे हो ना तुम वो नहीं हो। कभी-कभी, हमेशा नहीं, क्योंकि जो हमेशा ऐसी चीजें बोलते हैं ना निगेटिव चीजें और फटाफट से जवाब दे देते हैं, उनकी भी कदर नहीं होती। तो कभी-कभी सम टाइम जब आपको लगे कि पानी अब सर से ऊपर हो रहा है तो अब इसको जवाब देना बनता है, ना कहना बनता है। वहां पे अपनी स्मार्टनेस दिखाइए, वहां पे ना कहना सीखिए। बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है दोस्तों जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए, खुद को समझने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम ये चीजें अपनी लाइफ में करें। और दोस्तों अपनी जिंदगी का ना रिमोट हमेशा अपने पास रखें। जैसा मैं हमेशा बोलती हूँ कि किसी के आने से, किसी के जाने से आपकी लाइफ पर कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, चाहे वो आपका मित्र हो, नियर हो, डियर हो या कोई भी हो। किसी ने कुछ भी कहा, किसी ने आपकी तारीफ कर दी, आप हैप्पी हो गए। किसी ने आपको कुछ ऐसा बोल दिया निगेटिव और आप दुखी हो गए, रोने लगे, क्योंकि आपको पता है ना कि आप क्या हैं, आपको पता है ना आपके अंदर क्या कमी है, क्या अच्छी आदतें हैं, वो आप जानते हो, मैं जानती हूँ और कोई नहीं जानता। यानी कि हम ना, यानी कि हम अपने आप को बेहतर समझते हैं किसी दूसरे से। तो अगर कोई तारीफ करता है it's okay, smile दे दीजिए। कोई निगेटिव बोलता है शांत रहिए, कुछ मत बोलिए, क्योंकि भाई ऐसा है ना किसी के कोई तो हमें उकस-, उकसा रहा है ना, उल्टा बोल के हमारे लिए निगेटिव बोल के हमें भड़का के कुछ ऐसी बातें बोल के हमें वो नाराज करने की कोशिश कर, वो चाह रहा है दोस्तों कि हम गुस्सा करें, हम कुछ बोलें, तो हम क्यों गुस्से में आएंगे। तो जब हमारा मन करेगा हम रिस्पॉन्स करेंगे, जब हमारा मन नहीं करेगा हम रिस्पॉन्स बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि ये हमारी सोच है। किसी के कुछ भी कहने पर हमें गुस्सा नहीं आना चाहिए और किसी के कुछ भी कहने पर हमें ओवर जो कहते हैं ना खुशी नहीं होनी चाहिए। नॉर्मल रहो, हाँ ठीक है किसी ने तारीफ की बहुत अच्छी बात है, कर दी, क्योंकि दोस्तों तारीफें हमेशा पीठ पीछे होती है ना, वो सत्य होती है। जो आपके मुंह पे आपकी तारीफ कर रहा है, हो सकता है वो आपकी बुराई भी कर रहा हो कहीं जाके मुंह पर, है ना। तो जो अगर पीठ पीछे आपको कोई कोई सुनने को मिलता है कि भाई वो आपका मित्र था ना, वो आपकी तारीफ कर रहा था, तो उस पर यकीन कीजिए। और जो बुराई आपके फेस पे हो रही है ना, उस पर यकीन कीजिए, बहुत जरूरी है, क्योंकि मुंह पे बोलने वाले ना बहुत कम होते हैं और पीठ पीछे बोलने वाले लोग बहुत ज्यादा होते हैं।
तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब हमें जब हमें जैसा होना है वो हम अपने हिसाब से होंगे। किसी के कहने पर, किसी के करने पर हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि ये हमारी ज़िंदगी है। हमें कैसे चलना है, कैसे आगे बढ़ना है, क्या कहना है, क्या नहीं करना है, क्या पहनना है, क्या खाना है, वो सिर्फ और सिर्फ हमें पता होना चाहिए और हम ही कर सकते हैं ऐसा, क्योंकि ये हमारी लाइफ है, क्योंकि हमारी ज़िंदगी का जो चाबी है ना, जो रिमोट है, वो हम कंट्रोल कर रहे हैं, कोई और नहीं। खुद पर विश्वास रखना सीखिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारा ना बहुत ये मैंने देखा है कि किसी ने बोल दिया ना कि आज तो आप अच्छे नहीं लग रहे, और ना चलो ये तो नॉर्मल सी बात है, कुछ लोग तो मुंह पे ही बोल देते हैं कि आप अच्छे लग रहे हो, नहीं लग रहे हो, और हम क्या सोचते हैं ना भाई किसी को बुरा ना लग जाए इसकी तारीफ कर दें हम। हमें ऐसा रहता ना, देखिए अच्छा बुरा कुछ नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ वो बाहरी रूप को हम लोग बोल देते हैं कि अच्छा लग रहा है, बुरा लग रहा है। और ये क्या है, मतलब ये रूप कुछ दिन का सब सबको पता है कि जो आपके चेहरे की चमक है ये कुछ दिन रहने वाली है, ये हमेशा नहीं रहेगी, लेकिन आपकी जो अच्छाई है ना, जो आपके गुण है वो हमेशा रहेंगे। तो किसी के कुछ भी बोलने पर अपना विश्वास आपको बिल्कुल भी मतलब पीछे वो नहीं करना है, आपको डिमोटिवेट नहीं होना है, बल्कि आपको ना हैप्पी रहना है कि भाई कोई कुछ करे ना करे, कोई कुछ कहे ना कहे, आपको पीछे नहीं हटना है हमेशा ना। भी देखिए ऐसा है ना कि हम जैसे हैं हमें पता है कि हमारा नेचर क्या है, हमारा बिहेव क्या है और हम कैसा बिहेव करते हैं दूसरों के साथ में। तो खुद पर हमेशा बिलीव बना के रखिए, खुद पर विश्वास रखिए, किसी के कुछ भी कहने पर अपना अपने आप को कमजोर मत साबित कीजिए, अपने आप को कमजोर मत दिखाइए कि भाई किसी ने कह दिया कि नहीं उनका नेचर ऐसा है, वो दिखाते ऐसा है। तो अपने आप पे ना विश्वास रखिए, क्योंकि आपको पता ना कि आप कैसे हैं कैसे नहीं हैं। बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों अपने आप पर बिलीव रखना। कोई भी काम हम लाइफ में कर रहे हैं तो हमें पता है कि हम क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, हमें अपने पर विश्वास है, हम वो काम कर सकते हैं। किसी ने कह दिया कि भाई ये तो वो काम नहीं कर सकता, इसके बस की तो है ही नहीं, ये तो हमेशा ऐसे ही बोलता रहता है। तो जो भी आप काम कर रहे हो ना, सबसे पहले तो बोलिए मत किसी को, चुपके से जो भी जिंदगी में काम कर रहे हो चुपके से करिए, शांति से करिए, फुल एफर्ट लगा के करिए, पूरी मेहनत से करिए, किसी को बताने की जरूरत ही नहीं है। अपने पर विश्वास रखिए कि आपको पता है ना कि आप जो कर रहे हो अच्छा कर रहे हो, पूरी मेहनत से कर रहे हो, बस। हर किसी के सामने बोल देना कि हम लाइफ में ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, हमें ये बनना है, वो बनना है। तो जब हम थोड़ा सा पीछे होने लगते हैं ना, तो ऐसे लोग फिर हमारे मुंह पे बोल देते हैं कि आप तो बड़ी डींगे हाँकते थे, बहुत ज्यादा बातें बनाते थे कि लाइफ में ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, और अब क्या हुआ आपका, आप, आप तो वहीं के वहीं हैं। इसीलिए अपनी चीजों को ना सीक्रेट भी रखिए, अपने पर विश्वास भी बना के रखिए कि किसी ने कुछ भी आपको बोल दिया कि भाई ये ऐसा दिखता है वैसा दिखता है, कुछ नहीं करता लाइफ में, या वहां फिरता रहता, सुनते रहिए बस। जो जवाब है ना अपने कामों से दीजिए। जो आपने लाइफ में अचीव कर रहे हैं ना, वो जो आप अचीवमेंट लेंगे ना जिंदगी में, वो उनके मुंह पे तमाचा होगा। जो आप मेहनत कर रहे हो वो दिखाइए मत किसी को, बस आप चुपचाप से मेहनत कीजिए और अपने पर विश्वास रखिए। तो हमें ना हमेशा अपने चारों तरफ ऐसे लोग रखने चाहिए जो पॉजिटिव थिंकिंग के हों, जिनकी सोच अच्छी हो। वो नहीं कि जो कुछ भी आपको बोल के चले जाएं और आप फिर उनको जवाब भी ना दे सके, जो जो आपको हमेशा पीछे धकेलने की कोशिश करें, जो आपको बिल्कुल भी पसंद ही ना करें, चाहे आप कितना भी अच्छा काम कर लेना, उनको बस उल्टा बोलना ही बोलना है आपसे। आपसे मतलब बस उनको ये है कि किसी तरीके से ना ये बस परेशान हो जाए, रो जाए, जिंदगी में आगे नहीं बढ़े। तो ऐसे लोगों को ना बिल्कुल अपने से दूर रखिए। आपका जो फ्रेंड फ्रेंड सर्किल है वो सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव लोगों का होना चाहिए, जिसमें कि एक दूसरे को आप मोटिवेट करो, प्रोत्साहित करो आगे बढ़ने के लिए, आपको एक दूसरे की कमियां पता हों, और वो उस ग्रुप में ना सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही लोग हों जो एक दूसरे को समझें, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको आपकी बाउंड्रीज पता होनी चाहिए कि हमारा ना ये ये बाउंड्रीज हैं, हमें इतनी बातें करनी है किसी से और, और इतनी बातें नहीं करनी है किसी से। बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है दोस्तों स्मार्ट बनने के लिए, apni value badhane के लिए, दुनियादारी सीखने के लिए हमें पता होना चाहिए कि हमारी बाउंड्रीज क्या है, हमें कैसे बिहेव करना है, कैसे बिहेव नहीं करना है। बाहर हम निकले हैं घर से तो कैसे हाय हेलो करनी है, कैसे नहीं करनी है, किससे कितनी बात करनी है, किससे कितनी बात नहीं करनी है। ये हमारी पर्सनैलिटी को भी डेवलप करता है और हमें थोड़ा सा ना स्मार्ट भी बनाता है और बहुत सारी चीज़ों से हम बच भी जाते हैं। अगर हम सोच समझ के व्यवहार करते हैं, थोड़ा सा स्मार्ट बन जाते हैं ना, तो बहुत सारी चीज़ों से हम निकल जाते हैं, हमारी Value बढ़ती है, क्योंकि हमें पता है कि हम जो बोल रहे हैं वो बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, किसी की आ, किसी को हमें नीचा नहीं दिखाना, किसी की इंसल्ट नहीं करनी, हम केवल ऐसी बात बोल रहे हैं जो कि सही है, जिसको अगर कोई मानता है ना तो उसको प्रॉब्लम नहीं होगी। एक होता है ना कि मीट के बीच वाली बात बोल देना कि ना इसकी ना उसकी, तो हम उस तरीके से चलते हैं, ठीक है ना। तो अपने ऊपर विश्वास रखिए, ये नहीं कि हम ना किसी को दुख नहीं देना चाहते हैं, इस तरीके के इंसान बनिए, जानबूझ के तो बिल्कुल भी नहीं। और कोई आपको अगर दुख देता है तो अपनी बाउंड्रीज ऐसे बना के रखिए कि वो इंटर ही ना कर पाए आपकी लाइफ में, क्योंकि वो निगेटिव जो थॉट्स वाले लोग हैं ना, वो आपकी बाउंड्री के अंदर आ ही ना पाए, बिल्कुल भी ना एंटर कर पाए। अपनी बाउंड्रीज बना लीजिए, चाहे फ्रेंड से, चाहे अपने विचारों से, चाहे अपनी पर्सनैलिटी से, कि कोई ना सौ बार सोचे आपके नजदीक आने से कि आने से पहले कि भाई मुझे इससे बात करनी है, मैं कैसे बात करूंगा, कैसे नहीं करूंगा। हमारी कुछ इस तरीके से पर्सनैलिटी होनी चाहिए, हमारा व्यक्तित्व कुछ ऐसा होना चाहिए ना कि सामने वाला कुछ भी आके हमसे ना बोल जाए। इस तरीके से हमें व्यक्तित्व बनाना चाहिए अपना। सोचे सामने वाला कि हाँ भाई इससे ये बोलने जा रहा हूँ तो ये मुझे सुनने को मिलेगा और मुझे बोलना चाहिए या नहीं बोलना चाहिए।
तो हमें इस तरीके से अपने आप को स्मार्ट बनाना है, apni value बनानी है। दोस्तों अगर मेरी बातों से आप एग्री हो तो video को लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको video लगती है यूजफुल तो फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। आपके कमेंट्स का मेरे को इंतजार रहेगा, कमेंट जरूर से कीजिएगा। और थोड़े से चालाक बनिए, थोड़ी सी दुनियादारी सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, भोलेपन से काम नहीं चलेगा। इसीलिए खुद की Value बढ़ाइए, दूसरों को Importance देना बंद कीजिए। अगर हम अपनी Importance बढ़ाएंगे, अगर हम खुद को Value देंगे, खुद की Importance बढ़ाएंगे ना, तो लोग भी फिर हमें Value देंगे। लोगों को Value देना बंद कीजिए जो Value के लायक नहीं है। ना ही हमें उनका दिल दुखाना है, ना ही हमें उन्हें एडवाइस करना है। सिर्फ और सिर्फ आपको अपनी लाइफ पे फोकस करना है, अपने बारे में सोचना है। क्योंकि दोस्तों जिंदगी यही है, थोड़ा सा स्मार्ट बनेंगे ना तभी जिंदगी में आगे बढ़ेंगे। चलिए दोस्तों मिलती हूँ नई video में। जब तक मेरी इस video को आपको लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।